नमस्कार दोस्तों, edushala में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग Eduteria Current Affairs जो भी लेटेस्ट मार्केट में आया है उसका अध्ययन करेंगे और इसमें हम लोग अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम देखेंगे। ठीक है, ये आपका सितंबर 2023 से लेकर सितंबर 2022 तक के इसमें करंट अफेयर संकलित किए गए हैं। ठीक है, और ये करंट अफेयर आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसमें हम लोग पूरा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर कवर करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और हाँ, इसके बाद आपको राष्ट्रीय घटनाक्रम दिया जाएगा और फिर इसके आगे का जो पेजेज होते हैं उनको कंप्लीट किया जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो आपको दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। तो सबसे पहले हम लोग सितंबर 2023 का न्यूज़ देखेंगे। भारत और अमेरिका ने इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में व्यापार को 100 अरब डॉलर तक पहुंचाने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है। भारत और अमेरिका ने। हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने विस्तारा एयरलाइन को एयर इंडिया में विलय करने की मंजूरी दे दी है और यह टाटा समूह का हिस्सा है तथा विस्तारा में सिंगापुर एयरलाइन की भी हिस्सेदारी होगी। हाल ही में जॉर्जिया के गवर्नर ब्रायन केम्प ने अक्टूबर के महीने को हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की घोषणा की है, जॉर्जिया के। ठीक है, यूएई के प्रतिष्ठित कार्यक्रम जायद चैरिटी मैराथन की मेजबानी पहली बार भारत में केरल में 2024 में किया जाएगा। 1 से 2 सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया। यह भारतीय उद्योग परिसंघ तथा नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। हाल ही में दक्षिणी चीन में टाइफून साओला ने गंभीर तबाही मचाई। नेपाल के ललितपुर में काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजित किया गया। इसमें भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान का साहित्य प्रदर्शित किया गया। हाल ही में पुरातत्वविदों ने दक्षिण अमेरिकी देश पेरू में 3000 साल पुराने कब्र की खोज की है। हाल ही में रूस ने वहाँ की मुस्लिम आबादी के लिए आधिकारिक तौर पर इस्लामिक बैंकिंग शुरू करने की घोषणा किया है। तो ये रूस ने शुरू किया है इस्लामिक बैंकिंग। ठीक है, न्यूयॉर्क में आयोजित होने वाले 51 इंटरनेशनल एमी अवार्ड समारोह में भारतीय film maker Ekta Kapoor international Emmy directed award जीतने वाली पहली भारतीय महिला होंगी कौन? एकता कपूर।
अगस्त 2023 का देखेंगे, हाल ही में फ्रांस सरकार ने सरकारी स्कूलों में मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले पूर्ण लंबाई के वस्त्र अबाया पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है। शिकागो शिकागो विश्वविद्यालय के ऊर्जा नीति संस्थान की वायु गुणवत्ता जीवन सूचकांक रिपोर्ट 2023 के अनुसार वायु प्रदूषण भारत के लोगों की ज़िंदगी के पाँच साल कम कर रहा है, जबकि वायु प्रदूषण दिल्ली के निवासियों के जीवन को लगभग 12 वर्ष कम कर देता है। एयर का, एयर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स के मुताबिक बांग्लादेश सबसे प्रदूषित देश है। इसके बाद भारत, फिर नेपाल, फिर पाकिस्तान और फिर मंगोलिया का स्थान है। भारत और त्रिनिदाद तथा टोबैगो ने इंडिया स्टैक को साझा करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इंडिया स्टैक जो है ओपन एपीआई और डिजिटल सार्वजनिक वस्तुओं का एक संग्रह है, जिसका उद्देश्य बड़े पैमाने पर पहचान, डेटा और भुगतान सेवाओं को सुविधाजनक बनाना है। भारतीय तटरक्षक बल ने समुद्री सहयोग बढ़ाने पर फिलीपींस तटरक्षक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान ब्रिक्स देशों के समूहों ने छह नए देश अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात को इसमें शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है। एक जनवरी 2024 से इन नए, इन छह नए देशों को पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा, दक्षिण अफ्रीका की प्रथम महिला त्सेपो मोत्सेपे और ब्राजील के राष्ट्रपति Luiz Inacio Lula da Silva को बिदरी सुराही, नागालैंड शॉल और गॉड पेंटिंग उपहार में दिया है। ठीक है, बिदरी सुराही बिदरी सुराही, नागालैंड शॉल और गोंड पेंटिंग उपहार में दिया है नरेंद्र मोदी ने। वैश्विक शांति और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए भारत ने सऊदी अरब के तटीय शहर जेद्दा में सऊदी अरब द्वारा आयोजित यूक्रेन शांति वार्ता में भाग लिया है। बांग्लादेश बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने यूनिवर्सल पेंशन योजना की शुरुआत की है, जिसका लक्ष्य 18 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों को पेंशन कवरेज के तहत लाना है। फिनलैंड के फर फार्मों में बर्ड फ्लू के प्रकोप की प्रसार को रोकने के लिए एक लाख बीस हजार पालतू लोमड़ियों और मिंक को मार दिया गया। इक्वाडोर के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार फर्नांडो विलाविसेंसियो की 9 अगस्त 2023 को देश की राजधानी क्यूटो में एक राजनैतिक रैली के दौरान ही हत्या कर दी गई। Abu Dhabi national oil company और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के बीच नए लागू स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली के तहत कच्चे तेल का पहला लेन देन हुआ है।
जलवायु परिवर्तन से लेकर बड़े पैमाने पर पर्यटन तक कई मुद्दों के कारण यूनेस्को ने इटली के एक लोकप्रिय गंतव्य वेनिस वेनिस को विरासत खतरे की सूची में शामिल करने की सिफारिश की है। नेक्स्ट देखेंगे, वियतनाम और ताइवान के दावे वाले विवादित दक्षिणी चीन सागर के ट्राइटन द्वीप पर चीन द्वारा एक हवाई पट्टी का निर्माण किया जा रहा है। संयुक्त अरब अमीरात के स्वास्थ्य और रोकथाम मंत्रालय ने पेरेंट्स और छात्रों को स्कूल लौटते समय स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के महत्व की जानकारी देने के लिए 17 से 31 अगस्त दो इकतीस, सत्रह से इकतीस अगस्त, ठीक है, बैक टू स्कूल स्वास्थ्य जागरूकता अभियान शुरू किया है 17 से 31 अगस्त। ग्रीस के राष्ट्रपति प्रधान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है और इस सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले विदेशी शासनाध्यक्ष बन गए हैं। 20 से 24 अगस्त 2023 तक आयोजित विश्व जल सप्ताह स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय जल संस्थान द्वारा आयोजित वार्षिक वैश्विक जल मंच है और इस वर्ष की थीम रही seeds of change innovative solution for a water wise world है। म्यांमार की राष्ट्रीय रक्षा एवं सुरक्षा परिषद ने देश में लागू आपातकाल की सीमा को और छः महीने बढ़ाने का फैसला किया है। आईयूसीएन प्रजाति अस्तित्व आयोग भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट के सहयोग से दक्षिण एशिया में पहला centre for species survival Bharat में स्थापित किया जाएगा। फॉर्चून ग्लोबल 500 सूची में देखेंगे तो इसमें फॉर्चून ग्लोबल 500 रैंकिंग में आठ भारतीय कंपनियाँ शामिल हैं। इस सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज 16 स्थान की छलांग लगाकर अब अट्ठासीवें स्थान पर आ गया है। इस सूची में वालमार्ट जो है, वालमार्ट अमेरिकी कंपनी पहले स्थान पे है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका में भारतीय संस्कृति केंद्र में लिबरेशन वार गैलरी का उद्घाटन किया गया है। इसमें 1971 के संग्राम में शहीद हुए स्वतंत्रता सेनानियों को प्रदर्शित किया गया है। अब जुलाई 2023 का देखेंगे, अबू धाबी में यूएई भारत आर्थिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन का थीम था सहक्रियाओं को बढ़ावा देना, फाल्कन और टाइगर अर्थव्यवस्था को एकजुट करना था। चार जुलाई दो चार जुलाई को एससीओ के राष्ट्राध्यक्षों की वर्चुअल बैठक आयोजित की गई है, जिसमें नई दिल्ली घोषणा को अपनाया गया। इसके तहत एकीकृत सूची, आतंकवाद, अलगाववाद आदि पर संतुलित दृष्टिकोण विकसित किया जाएगा। आईआईटी मद्रास तथा श्रीलंका की जाफना यूनिवर्सिटी ने शैक्षणिक सहयोग तथा अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है। हाल ही में भारत और अफ्रीकी देश तंजानिया के बीच स्थानीय मुद्राओं में व्यापारिक लेन देन शुरू कर दिया गया।
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसकी घोषणा की है। उन्होंने तंजानिया में भारतीय सांस्कृतिक केंद्र में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का भी उद्घाटन किया। नीदरलैंड में अप्रवासन नीति में विफलता के कारण वहां के प्रधानमंत्री मार्क रूटे की गठबंधन की सरकार गिर गई। हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात ने आर्थिक प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए नए निवेश मंत्रालय की स्थापना की। हाल ही में Bharat global crisis response group के चैंपियंस ग्रुप में शामिल किया गया। इस ग्रुप का गठन संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने मार्च 2022 में किया था। इसमें 32 सदस्य हैं जो वर्तमान वैश्विक चुनौतियों का समाधान करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय निर्वाचन आयोग तथा पनामा के इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल ने चुनाव प्रबंधन तथा प्रशासन में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। भारत के राजस्व खुफिया निदेशालय तथा अमेरिका ने अवैध खतरनाक दवाओं के अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट रोकने के लिए ऑपरेशन बॉर्डर स्वार्ड चलाया है। चौदह जुलाई दो चौदह जुलाई को फ्रांस में आयोजित बेस्टिल डे परेड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य अतिथि बने थे और इस परेड में भारत की तीनों सेनाओं ने भी हिस्सा लिया था। नई दिल्ली में भारत और आसियान देशों के बीच पारंपरिक दवाओं के क्षेत्र में सहयोग के लिए सम्मेलन आयोजित किया गया। भारत और फ्रांस ने रक्षा सहयोग को बढ़ाते हुए विमान प्रौद्योगिकी क्षेत्र में जेट इंजन का सह विकास करने का निर्णय लिया है। नाइजीरिया में खाद्य पदार्थों की बढ़ती कीमतों को लेकर खाद्य सुरक्षा को देखते हुए राष्ट्रपति बोला टिनुबू ने आपातकाल की घोषणा करी है। बैंकॉक में तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2023 में किया जाएगा। एलन मस्क की एरो स्पेस कंपनी स्पेस एक्स ने स्टारलिंक उपग्रह के माध्यम से वैश्विक कनेक्टिविटी का विस्तार करने के लिए मंगोलिया के साथ समझौता किया है। हाल ही में कंबोडिया के प्रधानमंत्री हुन सेन ने लगभग चार दशक बाद अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा का देने का निर्णय लिया है। पेरू में उबिनास ज्वालामुखी में विस्फोट के कारण 60 दिनों के आपातकाल की घोषणा की गई है। हाल ही में अफ्रीकी देश अल्जीरिया ने ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है। 26 जुलाई को दक्षिण अफ्रीका के डरबन में ब्रिक्स अर्बनाइजेशन फोरम का आयोजन किया गया। इसका थीम था भविष्य की पीढ़ियों के लिए टिकाऊ शहरों और कस्बों के लिए शहरी लचीलेपन को आगे बढ़ाना। हाल ही में मेटा ने इंस्टाग्राम का नया प्लेटफॉर्म थ्रेड्स लॉन्च किया है, जो ट्विटर के लिए एक प्रतिस्पर्धी माना जा रहा है। थ्रेड्स टेक्स्ट आधारित मैसेजिंग ऐप है। भारत ने चार जुलाई को शंघाई सहयोग संगठन के आभासी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। हाल ही में यूएई एशियाई।
प्रशांत मनी लॉन्ड्रिंग पर पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला अरब देश बन गया है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए एआई के खतरे पर चर्चा के लिए यूनाइटेड किंगडम में पहली बैठक आयोजित की। अमेरिका द्वारा विकसित दुनिया की पहली electric flying car Alef model A को मंजूरी मिल गई है। ऑस्ट्रेलिया ने विक्टोरिया में 2026 में होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी से इनकार कर दिया है। इसका कारण अनुमान से अधिक खर्च होना है, ऑस्ट्रेलिया ने किया है। नेक्स्ट देखेंगे, बिमस्टेक की पहली विदेश मंत्रियों की बैठक बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित की गई है। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसमें भाग लिया। साथ ही मेकांग गंगा सहयोग बैठक की सह अध्यक्षता की। इस दौरान भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय राजमार्ग पर चर्चा हुई। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो जुलाई 2023 में जारी हुआ है। प्रथम स्थान पे सिंगापुर रहा, भारत का स्थान जो है अस्सी था, अस्सी है। एडमिरल लिसा अमेरिकी नौसेना संचालन प्रमुख तथा संयुक्त चीफ ऑफ स्टाफ सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला बन गई हैं। हाल ही में रूस ने ट्रांसजेंडर विवाह तथा लिंग लिंग परिवर्तन पर प्रतिबंध लगा दिया है। हाल ही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर ने अपना लोगो बदल दिया है। नया लोगो काले रंग की पृष्ठ पर एक सफ़ेद एक्स है। इसका अनावरण ट्विटर के मालिक एलन मस्क तथा मुख्य कार्यकारी अधिकारी लिंडा याकारिनो ने किया है। 24-25 जुलाई का ऑस्ट्रेलिया के केनबरा में आठवीं भारत ऑस्ट्रेलिया रक्षा नीति वार्ता आयोजित की गई है। हाल ही में यूनेस्को ने स्कूलों में स्मार्टफोन के विश्वव्यापी उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की है। इजराइल की संसद में न्यायपालिका के अधिकार को सीमित करने वाला बिल पास किया गया है। हाल ही में स्कॉटलैंड में आइल ऑफ लुईस समुद्र तट पर 50 से अधिक वायलेट व्हेल मृत पाई गई। 50 से अधिक पायलट व्हेल मृत पाई गई। गुजरात के गांधीनगर में जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों की बैठक के दौरान भारत और इंडोनेशिया ने भारत इंडोनेशिया आर्थिक और वित्तीय वार्ता शुरू करने की घोषणा की। भारत ने अबू धाबी में आईआईटी दिल्ली का पहला परिसर स्थापित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। भारत और बांग्लादेश ने डॉलर पर निर्भरता कम करने के लिए तथा व्यापार को मजबूत करने के लिए रुपये में व्यापार रुपये में व्यापार लेन देन शुरू हुआ। दक्षिण अमेरिकी देश पेरू में गुइलेन बेरे सिंड्रोम रोग के कारण 90 दिनों का हेल्थ इमरजेंसी लागू किया गया। फोर्ब्स द्वारा जारी दुनिया की सबसे अमीर महिलाओं की सूची में चार भारतीय महिला हैं। ये जयश्री उल्लास, नेहा नरखड़े और नीरजा सेठी और इंदिरा नूई हैं। नेक्स्ट देखेंगे अब जून 2023 का। हाल ही में जापान के सांसदों ने सहमति की उम्र तेरह साल से बढ़ाकर सोलह साल करने का कानून पारित किया है। संयुक्त राष्ट्र के उन एक सौ तिरानवे सदस्य देशों ने 20 जून को गहरे समुद्र में समुद्री जीवन की सुरक्षा के लिए पहली संधि की मंजूरी दी है, पहली संधि को मंजूरी दिया है। चीन तथा पाकिस्तान ने पंजाब प्रांत के चश्मा में 1200 मेगावाट के चश्मा फाइव परमाणु ऊर्जा संयंत्र के निर्माण के लिए समझौता किया है। भारत के पर्यटन मंत्रालय की सचिव बी विद्यावती ने संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है और इस समझौते के तहत पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए गोवा रोड मैप का समर्थन किया है। हाल ही में एस्टोनिया की संसद ने समलैंगिक विवाह के लिए कानून को मंजूरी दिया है। ऐसा करने वाला एस्टोनिया पहला मध्य यूरोपीय देश है। नेक्स्ट देखेंगे global livability index 2023 economist intelligence unit द्वारा ये जारी किया जाता है। दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर वियना ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। दूसरा जो है, दूसरा स्थान कोपेनहेगन डेनमार्क में। और भारत के पांच शहर हैं इसमें नई दिल्ली, मुंबई, बंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद इस सूची में शामिल है। नई दिल्ली तथा मुंबई का स्थान जो है एक सौ इकतालीसवां है। 1912 में अटलांटिक महासागर में डूबे ब्रिटिश यात्री जहाज टाइटेनिक का मलबा देखने गया टाइटन पनडुब्बी समुद्र तल से तेरह हजार फीट नीचे दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसमें सवार पांच व्यक्तियों की मौत हो गई। हाल ही में अमेरिका ने भारत से तस्करों द्वारा चुराई गई सौ से अधिक पूरा अवशेष जो अमेरिका के बाजारे में पहुंचा, उसे भारत को वापस लौटाने का फैसला किया है। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में ये टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी रिपोर्ट होता है। प्रथम स्थान सिंघुआ यूनिवर्सिटी चीन का है। इसमें भारतीय संस्थानों में आईआईएससी बेंगलुरु को अड़तालीसवां स्थान मिला है। शीर्ष 200 में भारत के 18 विश्वविद्यालय शामिल हैं। हाल ही में वैश्विक पर्यावरण सुविधा परिषद की चौंसठवीं बैठक ब्राजील में आयोजित की गई, जिसमें जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता एवं प्रदूषण से निपटने के लिए रणनीति बनाई गई। इसमें 136 देशों के सहयोग से 1.4 बिलियन डॉलर के पैकेज को मंजूरी दी गई है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग देखेंगे। QS world ranking university ranking में प्रथम स्थान एमआईटी है अमेरिका का, और आईआईटी बॉम्बे को दुनिया में एक सौ उनचासवां मिला है स्थान, भारत में पहला स्थान इसको प्राप्त हुआ है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने बच्चों पर सशस्त्र संघर्ष पर वार्षिक रिपोर्ट से भारत को हटा दिया है। इसका कारण यह है कि बाल संरक्षण की दिशा में भारत ने बेहतर प्रगति कर ली है। हाल ही में कनाडा ने उद्योग में कुशल श्रमिकों को आकर्षित करने के लिए विदेशी श्रमिकों के लिए डिजिटल खाना बदोश रणनीति की शुरुआत की है। भारतीय मूल्य के विश्व बैंक के अध्यक्ष अजय बंगा का नाम वर्ष 2023 की ग्रेट इमिग्रेंट्स महान प्रवासियों की सूची में शामिल किया गया है। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 यह स्टार्टअप जीनोम द्वारा जारी होता है। प्रथम स्थान सिलिकॉन वैली का है, संयुक्त राष्ट्र का है ये, और भारतीय शहर में बंगलुरु को बीसवां स्थान मिला है। 21 जून को अमेरिका यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन तथा अमेरिका की प्रथम महिला जिल बाइडेन से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने उपहारों का आदान प्रदान किया। हाल ही में भारत और श्रीलंका ने श्रीलंका के गाले जिले में डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल शिक्षा परियोजना के कार्यान्वयन हेतु सहयोग किया है। हाल ही में नई वैश्विक वित्तीय संधि के लिए सिख शिखर सम्मेलन का आयोजन पेरिस में किया गया और इसमें प्रदूषक भुगतान सिद्धांत की अवधारणा पर विचार विमर्श किया गया। यूक्रेन के पुनर्निर्माण के लिए लंदन में यूक्रेन रिकवरी कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन किया जा रहा है। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के तहत संचालित भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी इरेडा ने जर्मनी में आयोजित इंटर सोलर यूरोप 2023 कार्यक्रम में भाग लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिकी कांग्रेस के संयुक्त सत्र को दो बार संबोधित करने वाले प्रधानमंत्री बन गए हैं। टाइम मैगजीन द्वारा जारी दुनिया की सौ सबसे प्रभावशाली कंपनियों में भारत की National Payment Corporation of India NPCI भी शामिल है। हाल ही में न्यूजीलैंड प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। यह नियम 1 जुलाई 2023 से लागू है। हाल ही में भारत अमेरिका के नेतृत्व वाले मिनरल क्लब में शामिल हो गया है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका में भारतीय सांस्कृतिक केंद्र में लिबरेशन वार गैलरी का उद्घाटन किया गया। इसमें 1971 के संग्राम में शहीद हुए स्वतंत्रता सेनानियों को प्रदर्शित किया गया। चीन की आक्रामकता को रोकने तथा सुरक्षित समुद्री वातावरण बनाए रखने के लिए नई दिल्ली में भारत और वियतनाम ने समुद्री सुरक्षा वार्ता का आयोजन किया। International Union for Conservation of Nature IUCN ने वर्ष 2025 में संयुक्त अरब अमीरात को दुनिया के सबसे बड़े विश्व संरक्षण कांग्रेस की मेजबानी सौंपी है। नाटो सदस्य देशों पर होने वाले हमले का जवाब देने के लिए जर्मनी में एयर डिफेंडर 2023 का आयोजन किया जा रहा है। इसमें 25 देशों के 10,000 प्रतिभागी और 250 विमान भाग लेंगे।
हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा में पाँच अस्थायी सदस्य देशों Algeria, Guyana, Sierra Leone, Slovenia तथा कोरिया गणराज्य को दो वर्षों के कार्यकाल के लिए चुना गया है। ये देश 1 जनवरी 2024 से अपना पद ग्रहण करेंगे। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम ने अटलांटिक घोषणा नाम से महत्वपूर्ण राजनीतिक समझौता किया है। इसका उद्देश्य आर्थिक अस्थिरता तथा चीन की प्रतिस्पर्धा से निपटना है। अमेरिका में पहली बार हिंदू अमेरिकी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य था अमेरिका में हिंदू समुदाय द्वारा सामना की जाने वाली समस्याओं की ओर ध्यान आकर्षित करना। विश्व बैंक ने बांग्लादेश की राजधानी ढाका में दक्षिण एशिया में अपनी पहली सड़क सुरक्षा परियोजना की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए शहरों का चयन करना है। बिमस्टेक सदस्य देशों में ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए भारत में बिमस्टेक एनर्जी सेंटर स्थापित किया जाएगा। Swiss air quality technology company I Q A I R द्वारा जारी दुनिया के 10 सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में पाकिस्तान का शहर लाहौर टॉप पर है। वहीं टॉप टेन प्रदूषित शहरों में छः भारतीय शहर है, जिसमें भिवाड़ी राजस्थान तीसरे स्थान पर, दिल्ली चौथे स्थान पर है। नामीबिया में पहले भारत और नामीबिया संयुक्त आयोग की बैठक आयोजित की गई, जिसकी सह अध्यक्षता विदेश मंत्री एस जयशंकर ने की। लंदन में ग्लोबल हेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसमें दुनिया भर के प्रतिभागियों ने भाग लिया। यह निवेशकों को निवेश संबंधी महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए एक मंच प्रदान करता है। हाल ही में अमेरिका ने यूनेस्को में पुनः शामिल होने की घोषणा की है। ज्ञात है कि अमेरिका 2019 में यूनेस्को से बाहर हो गया था। हाल ही में फिलीपींस में स्थित माउंट मेयोन ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है। भारत ने फ्रांसीसी रेल कंपनी एल्टॉस एल्टॉम एल्टॉम को स्लीपर कोच वाली सौ वंदे भारत ट्रेन बनाने का टेंडर दिया है। फ़िल्म, गेमिंग और कॉमिक्स जैसे क्षेत्रों के लिए फ्रांस में आयोजित होने वाले एनएसी इंटरनेशनल एनिमेशन फेस्टिवल में भारत पहली बार अपना प्रतिनिधित्व करेगा। अब देखेंगे मई 2023 की, तो ये यूएई सरकार ने दुबई में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन मशीन कैन सी 2023 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। इसका उद्देश्य था एआई के भविष्य के बारे में ध्यान केंद्रित करने के लिए दुनिया भर के विशेषज्ञों को एक साथ लाना। भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा पर सिलहट डिवीजन और मेघालय के खासी हिल के बीच पहले बॉर्डर हाट का निर्माण किया गया। इसका उद्देश्य है दोनों देशों के बीच उत्पादों का आदान प्रदान करना। हाल ही में श्रीलंका के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार श्रीलंका के पर्यटन क्षेत्र में भारत शीर्ष पर है। अप्रैल 2023 में श्रीलंका में सबसे ज़्यादा भारतीय पर्यटक ही रहे। भारतीय मूल की captain Pratibha Bhullar Maldonado New York police विभाग में सर्वोच्च रैंक पाने वाली दक्षिण एशियाई महिला बन गई हैं। भारत और बांग्लादेश ने संयुक्त रूप से 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम की शुरुआत किया है। इसके तहत भारत के 50 स्टार्टअप तथा बांग्लादेश के 50 स्टार्टअप के बीच यात्रियों को सुविधा प्रदान की जाएगी तथा उद्यमियों के बीच सहयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी जापान यात्रा के दौरान हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। नेपाल के पर्वतारोही कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर अपनी सत्ताईसवीं चढ़ाई पूरी कर ली। इन्होंने दुनिया के सबसे ऊँचे पर्वत पर सबसे अधिक बार चढ़ने का रिकॉर्ड बनाया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए ग्रीन हाइड्रोजन टास्क फोर्स का गठन किया है। नेपाल के पूर्व गोरखा सैनिक हरि बुद्ध मगर अपने दोनों पैर न होने के बावजूद कृत्रिम पैरों से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने की उपलब्धि हासिल की है। अल्कोहल उत्पादों पर स्वास्थ्य चेतावनी को अनिवार्य रूप से लागू करने वाला आयरलैंड पहला देश बन गया है। यह कानून 2026 से प्रभावी होगा। भारत ने बयालीस हजार भारतीयों को इजराइल में काम करने की अनुमति देने के लिए इजराइल के साथ समझौता किया है। मेड इन इंडिया रत्न और आभूषण को बढ़ावा देने के लिए रत्न और आभूषण निर्यात संवर्धन परिषद ने दुबई में भारत आभूषण प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किया है। हाल ही में नेपाल की सरकार ने 2025 को पर्यटन के लिए विशेष वर्ष के रूप में घोषित किया है। वहीं 2080 के दशक को विजिट नेपाल दशक घोषित किया है। हाल ही में नेपाल ने सतलज जल विद्युत निगम के दूसरी पनबिजली परियोजना अरुण फोर के विकास की अनुमति दे दी है। हाल ही में यूरोपीय संघ ने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए फिट फॉर 55 पैकेज की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य 2030 तक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को 55 परसेंट तक कम करना है। फ्रांस इंडिया फाउंडेशन द्वारा नई दिल्ली में एवं बेंगलोर में यंग लीडर प्रोग्राम का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य है विभिन्न क्षेत्रों से होनहार युवा नेताओं की पहचान करना तथा उनके कौशल विकास करना। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मालदीव की यात्रा की तथा वहां उन्होंने तटरक्षक बंदरगाह एकता हार्बर की आधारशिला रखी। इटली की लग्जरी फैशन ब्रांड जो गुच्ची है, ने भारतीय अभिनेत्री आलिया भट्ट को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर चुना है। ठीक है, आलिया भट्ट को। भारत ने कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट के तहत निर्मित म्यांमार के सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया है। हाल ही में चिली के ग्रेट ग्रैंडफादर पेड़, जो कि पाँच हज़ार साल पुराना है, इसको दुनिया का सबसे पुराना पेड़ घोषित किया गया है। ऑस्ट्रेलिया ने सिडनी में स्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया करा है। इसका कारण यह है कि यहाँ भारतीयों की संख्या अधिक है। अप्रैल 2023 का न्यूज़ देखेंगे। हाल ही में फिनलैंड नाटो सैन्य संगठन में शामिल हो गया है। नाटो के सभी सदस्य देशों की सहमति के बाद फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य बन गया है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने युगांडा यात्रा के दौरान वाराणसी की तुलसी घाट बहाली परियोजना की शुरुआत की। अफ्रीकी देश मोजाम्बिक ने विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भारत द्वारा निर्मित बूजी ब्रिज का उद्घाटन किया। पीआरईटी पहल क्या है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा शुरू किया गया है। इसका नाम है preparedness and resilience to emerging threat. उद्देश्य क्या है इसका? भविष्य में कोविड नाइन्टीन जैसी महामारियों से निपटने के लिए बेहतर रणनीति बनाना है। यूके के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में विकसित मलेरिया वैक्सीन के उपयोग को स्वीकृति देने वाला घाना पहला देश बन गया है। हाल ही में चाबहार बंदरगाह पर भारत मध्य एशिया संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक मुंबई में आयोजित की गई। भारत और ईरान व्यापारिक संबंधों को बढ़ाने के लिए चाबहार बंदरगाह का विकास कर रहे हैं। 20 अप्रैल भा, को भारत और थाईलैंड के बीच रक्षा वार्ता बैंकॉक में आयोजित की गई। भारत की ओर से रक्षा मंत्रालय में विदेश सचिव निवेदिता शुक्ला वर्मा ने भाग लिया। हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023, इसमें प्रथम स्थान अमेरिका का है, दूसरा स्थान चाइना का है और तीसरा स्थान भारत का है। ठीक है, तीसरा स्थान भारत का है अड़सठ यूनिकॉर्न के साथ। अंतिम स्थान देखिए डेनमार्क का है। हाल ही में दुबई की एयरलाइन अमीरात ने सारा नामक दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन सहायक को लॉन्च किया है। इसके तहत अब दुबई एयरपोर्ट पर चेक इन की प्रक्रिया रोबोट के माध्यम से होगी। भारत यूके विज्ञान और नवाचार परिषद की बैठक के दौरान भारत और ब्रिटेन ने संयुक्त रूप से net zero innovation virtual centre स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की है। इसके तहत नवीकरणीय ऊर्जा उपयोग तथा डीकार्बोनाइजेशन की दिशा में कार्य किया जाएगा। दुबई में आयोजित वैश्विक शिक्षा प्रशिक्षण प्रदर्शनी में स्टडी इन इंडिया पेविलियन उद्घाटन किया गया। यह प्रदर्शनी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय विभाग तथा भारत सरकार के सहयोग से सेवा निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा आयोजित किया गया। हाल ही में जारी freedom in the world index 2023 के अनुसार तिब्बत दुनिया का सबसे कम स्वतंत्र देश है।
World wealthiest cities report 2023 London की संस्था हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा जारी किया गया है। दुनिया का सबसे अमीर शहर न्यूयॉर्क सिटी है, दूसरा स्थान टोक्यो का है और इसमें भारत का शहर जो है, भारतीय शहर मुंबई को इक्कीसवां स्थान मिला है। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सीरिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा नार्को टेक्स्ट बन, नार्को स्टेट बन गया। नार्को स्टेट अर्थात सीरिया अपनी अर्थव्यवस्था चलाने के लिए नशीली चीज़ों का अधिकतम निर्यात करता है। वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स द्वारा जारी दुनिया के आपराधिक देशों की सूची में वेनेजुएला प्रथम स्थान पर है। भारत इस स्थान पे सतहत्तर सतहत्तरवें स्थान पे है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दो देशों तजाकिस्तान और अजरबैजान को मलेरिया मुक्त घोषित किया है। हाल ही में अमेरिकी देश पेंसिल्वेनिया ने भारतीय त्यौहार दिवाली को आधिकारिक राजकीय अवकाश के रूप में मान्यता दी है। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा जारी 2022 के दुनिया के सबसे व्यस्त हवाई अड्डों की सूची में अमेरिका का अटलांटा एयरपोर्ट शीर्ष पर रहा, वहीं भारत का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को नौवां स्थान मिला है। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने फ्रांस में होने वाले बास्टिल डे परेड के लिए भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया था। हाल ही में बहरीन ने देश में रोजगार सृजन और निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस जारी किया है। यह लाइसेंस विभिन्न व्यवसायों को सेवाओं तथा लाभ प्रदान करेगा। नेक्स्ट है, भारत और नेपाल के बीच साझा मिथिला संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए नेपाल के मध्य प्रदेश के धनुषा जिले में जनकपुर धाम सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया। भारत की मेजबानी में 12 से 13 अप्रैल को शिक्षा मंत्रालय द्वारा एससीओ युवा लेखक सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया और यह युवाओं को आधुनिक शिक्षा के अवसर प्रदान करेगा। अब मार्च 2023 का देखेंगे। मार्च 2023 का हाल ही में जारी हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार अरबपतियों की संख्या के मामले में चीन अमेरिका के बाद भारत तीसरे स्थान पे। चीन पहले स्थान पे है, अमेरिका दूसरे पे, भारत तीसरे पे। संयुक्त राष्ट्र विश्व जल विकास रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत 2050 तक जल की कमी से सबसे गंभीर सबसे गंभीर रूप से प्रभावित देश हो सकता है। हाल ही में मिस्र ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बन गया है। मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी ने इसकी आधिकारिक घोषणा की है। 29 मार्च 2023 को नई दिल्ली में एससीओ सदस्य देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक हुई है, जिसकी अध्यक्षता अजीत डोभाल ने किया था। पाकिस्तान के हमजा यूसुफ स्कॉटलैंड के पहले मुस्लिम फर्स्ट मिनिस्टर चुने गए हैं। 22 से 24 मार्च 2023 तक संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन न्यूयॉर्क में स्थित मुख्यालय में आयोजित किया गया। मार्च 2023 में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने बांग्लादेश के पहले पनडुब्बी बेस वीएनएस शेख हसीना का उद्घाटन किया है। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने नई दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में पीएम मोदी से मुलाकात की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हिरोशिमा में आयोजित होने वाले जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 के लिए औपचारिक रूप से आमंत्रित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीस ने नई दिल्ली में द्विपक्षीय वार्ता की। दोनों देशों ने व्यापक रणनीति साझेदारी की और प्रगाढ़ बनाने की प्रतिबद्धता व्यक्त की है। अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय ने यूक्रेन में किए गए युद्ध अपराधों के लिए जिम्मेदार होने का आरोप लगाते हुए रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया है। यह पाइपलाइन कुल 131.5 किलोमीटर लंबी है। इस पाइपलाइन का इस्तेमाल भारत बांग्लादेश को डीजल पूर्ति के लिए किया जाएगा। टाइम पत्रिका 2023 के विश्व के सर्वश्रेष्ठ 50 स्थानों की सूची जारी की गई है, जिसमें दो भारतीय स्थान मयूरभंज और लद्दाख को शामिल किया गया है। 9 मार्च 2023 को संयुक्त राष्ट्र कम से कम विकसित देशों शिखर सम्मेलन दोहा, कतर में आयोजित किया गया। भूटान जो है एलडीसी की सूची में नहीं होगा और सूची से स्नातक होने वाला यह सातवां देश बन जाएगा। India UK young professional scheme, ये यूके सरकार ने युवा पेशेवर योजना शुरू की है। इस योजना के तहत 18 साल से 30 साल की उम्र के भारतीय नागरिक दो साल तक ब्रिटेन में रह सकते हैं और काम कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना के निर्माण के लिए भारत और विश्व बैंक ने 500 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। मार्च 2023 में न्यूजीलैंड के उत्तर में स्थित केरमाडेक द्वीप समूह क्षेत्र में 7.1 तीव्रता का भूकंप आया था। डेनमार्क ने उत्तरी सागर के 18,100 मीटर नीचे कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करने के लिए एक परियोजना का उद्घाटन किया। डेनमार्क कार्बन डाइऑक्साइड का आयात करने वाला और इसे समुद्र के नीचे दफनाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। भारत के नेतृत्व में नई दिल्ली के विज्ञान भवन में साझा बौद्ध विरासत पर शंघाई सहयोग संगठन का दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। हाल ही में इंडोनेशिया के माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट की घटना हुई। दक्षिण अमेरिकी देश कोलंबिया ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा शुरू किया है। संयुक्त राष्ट्र के सदस्यों ने राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र से परे क्षेत्रों की समुद्री जैव विविधता के संरक्षण और सतत उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए उच्च समुद्र संधि पर सहमति व्यक्त की है। उच्च समुद्र संधि 2030 तक दुनिया के 30 प्रतिशत अंतर्राष्ट्रीय जल को संरक्षित क्षेत्रों में रखती है। इस संधि का उद्देश्य गहरे समुद्र में खनन जैसे संभावित प्रभावों से रक्षा करना है। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 प्रथम स्थान इसमें डेनमार्क का है, भारत का स्थान 108वां है। बेलारूस में मानवाधिकार के एक प्रमुख रक्षक और 2022 के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता एलेस बलियास्की को बेलारूस में 10 साल की जेल की सजा सुनाई गई। उन्हें सरकार के खिलाफ रैलियों के लिए धन जुटाने का दोषी पाया गया। हाल ही में आईपीसीसी ने जलवायु परिवर्तन 2023 संश्लेषण रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार मानवीय गतिविधियाँ ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण है। भारत और लग्जमबर्ग में ने 75 साल की दोस्ती का जश्न मनाने के लिए एक संयुक्त स्मारक डाक टिकट लॉन्च किया है। उन्नीसवीं बिमस्टेक मंत्री स्तरीय बैठक थाईलैंड की अध्यक्षता में आयोजित की गई। अरुण सुब्रमण्यम न्यूयॉर्क के मैनहट्टन संघीय जिला न्यायालय के न्यायाधीश बनने वाले पहले भारतीय अमेरिकी बने हैं। 20 मार्च 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने श्रीलंका के लिए तीन बिलियन डॉलर की विस्तारित निधि सुविधा को मंजूरी दिया है। हाल ही में बुरुंडी में तीस वर्षों में पहली बार पोलियो का पहला मामला, पोलियो का मामला दर्ज हुआ है, पहला नहीं, तीस वर्षों के बाद आया है। फरवरी 2023 में, अब देखेंगे फरवरी 2023 में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में किया गया। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया। यह सम्मेलन तीन साल में एक बार आयोजित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज को संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र का अध्यक्ष चुना गया है। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने फिजी की राजधानी सुवा में इंडिया हाउस में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया। भारतीय मूल की रिपब्लिकन नेता निक्की हेली ने औपचारिक रूप से अपनी 2024 की अमेरिका के राष्ट्रपति पद की दौड़ की शुरुआत की।
G twenty stay safe line safe online अभियान के लिए मेटा ने इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के लिए साझेदारी की। दक्षिण अफ्रीका में ऊर्जा संकट की स्थिति पर दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा ने आपदा की स्थिति की घोषणा की। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने हाल ही में अपनी वार्षिक रिपोर्ट जारी की है, जिसके तहत एशिया महाद्वीप वर्ष 2025 तक दुनिया की उत्पादित आधी बिजली का खपत करेगा। फाउस्टेट द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार भारत दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है, जिसने वर्ष 2021-22 में वैश्विक दुग्ध उत्पादन में 24 परसेंट योगदान दिया। भारत ने श्रीलंका को स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत 50 और बसों की आपूर्ति की है। FATF financial action task force ने यूक्रेन में रूस के द्वारा किए जा रहे संघर्ष के कारण रूस की सदस्यता को निलंबित कर दिया है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा भारत कनाडाई अफसाह खान को कुपोषण समाप्त करने के लिए स्केलिंग अप न्यूट्रिशन मूवमेंट का समन्वयक नामित किया है। भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात तीनों देश इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन के साथ मिलकर स्वच्छ ऊर्जा, पर्यावरण और जैव विविधता पर एक परियोजना बनाने की संभावना तलाशेंगे। पेरू में H five N one virus के कारण बड़ी संख्या में समुद्री शेरों और जंगली पक्षियों की मौत हो गई। 18 फरवरी को दक्षिण अफ्रीका से सात नर एवं पाँच मादा सहित कुल बारह चीतों को भारत लाया गया। उन्हें मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा गया। अब जनवरी 2023 का देखेंगे हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में प्रथम स्थान जापान है, भारत का स्थान पचासीवा था, ये जनवरी का था, अभी अस्सीवा है, ठीक है। भारत सरकार ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसे महासभा द्वारा स्वीकार किया गया। फाओ ने रोम, इटली में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 के उद्घाटन का समारोह का आयोजन किया। विदेश मंत्री एस जयशंकर की साइप्रस और ऑस्ट्रिया यात्रा के दौरान 2 जनवरी 2023 को भारत और ऑस्ट्रिया ने व्यापक प्रवासन और गतिशीलता भागीदारी समझौता एवं कार्य अवकाश सहित कुल पाँच समझौते पर हस्ताक्षर किए। एक जनवरी 2023 को क्रोएशिया ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाया, जिससे यह यूरो मुद्रा अपनाने वाला बीसवां सदस्य देश बन गया है। जर्मनी के बाद हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला चीन विश्व का दूसरा एवं एशिया का पहला देश बन गया है।
भारत जनवरी 2023 से चार वर्ष के लिए Asian Pacific postal union APPU का नेतृत्व करेगा। डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह ने अप्पू के महासचिव का पदभार संभाला है, ग्रहण किया है। भारत ने वर्चुअल रूप से voice of global south summit की मेजबानी की है। वैश्विक जोखिम रिपोर्ट का अठारहवां संस्करण हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया गया है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा पाकिस्तान स्थित आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया गया है। भारत, सूडान और दक्षिण सूडान की सीमा पर अबेई में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम सुरक्षा बल के लिए महिला शांति सैनिकों की एक पलटन तैयार करने जा रहा है। यह तैनाती शांति संरक्षक टुकड़ियों में महिलाओं की संख्या बढ़ाने के भारत के प्रयासों का हिस्सा है। विश्व आर्थिक मंच ने हैदराबाद, तेलंगाना को चौथे औद्योगिक क्रांति के केंद्र के स्थापना के लिए चुना है। केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई द्वारा तीसरे Interpol young global police leaders programme का आयोजन नई दिल्ली में किया गया, जिसमें 44 देशों के प्रतिभागियों ने भाग लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि भारत विकासशील देशों के लिए विकास समाधानों पर शोध करने के लिए एक global south centre of excellence स्थापित करेगा। अब देखेंगे दिसंबर 2022 का न्यूज़। एक दिसंबर 2022 से भारत ने औपचारिक रूप से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता संभाली और सितंबर 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। भारत के जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का मोटो है वसुधैव कुटुंबकम एवं इस सम्मेलन का थीम है एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा जारी state of global water resources 2021 report के अनुसार लगभग 3.6 बिलियन लोग प्रतिवर्ष कम से कम एक महीने के लिए अपर्याप्त जल पहुंच का सामना कर रहे हैं एवं यह आंकड़ा 2050 तक 5 अरब से अधिक पहुंचने का अनुमान है। अगस्त 2021 के बाद भारत ने 1 दिसंबर 2022 को अपने दो साल के कार्यकाल में दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की। भारत का 2021-22 का कार्यकाल 31 दिसंबर 2022 को समाप्त होगा। वियना में आयोजित वासेनार अरेंजमेंट की छब्बीसवीं वार्षिक पूर्ण बैठक में भारत को एक वर्ष के लिए वासेनार अरेंजमेंट की अध्यक्षता सौंपी गई। भारत का कार्यकाल 1 जनवरी 2023 से शुरू होगा। वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के द्वारा जारी किया गया। प्रथम स्थान सिंगापुर है, भारत का स्थान अड़तालीसवां है। भारत एवं जर्मनी ने प्रवासन और गतिशीलता समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत दोनों देशों में अध्यक्ष अनुसंधान और काम करने के लिए लोगों की पहुंच आसान होगी। दक्षिण अंडमान सागर में आए चक्रवाती तूफान मैंडूस का नामकरण संयुक्त अरब अमीरात द्वारा किया गया। यह तूफान भारत में सबसे पहले चेन्नई समुद्री तट से टकराया। भारतीय रिजर्व बैंक ने मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा अदला बदली के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण आरबीआई से अधिकतम 200 मिलियन डॉलर तक की राशि किस्तों में निकाल सकता है। आने वाली पीढ़ियों के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला न्यूजीलैंड दुनिया का पहला देश बन गया है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद ने महिलाओं और लड़कियों के अधिकारों के व्यवस्थित उल्लंघन के कारण लैंगिक समानता के लिए लड़ने वाले संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख वैश्विक आयोग ने ईरान को बाहर कर दिया है। विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2022 विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार मलेरिया के मामलों की संख्या 2020 में 245 मिलियन से बढ़कर दो सौ, दो हज़ार इक्कीस में दो सौ सैंतालीस मिलियन हो गई है। इसमें सर्वाधिक मामले नाइजीरिया में हैं। उत्तरी अमेरिका में आए बम चक्रवात ने संयुक्त राज्य अमेरिका एवं कनाडा के अधिकांश हिस्सों को प्रभावित किया। ब्राजील के दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी पेले का निधन हो गया। वह तीन बार विश्व कप जीतने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। इन्होंने उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ बासठ और 1970 में ब्राजील को वर्ल्ड कप में जीत दिलाई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की सत्रहवीं एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय बैठक सिंगापुर घोषणा को अपनाने के साथ संपन्न हुई। इस घोषणा का उद्देश्य श्रम बाजार से जुड़ी चुनौतियों का समाधान करने के लिए सामाजिक संवाद सुनिश्चित करना और कोविड नाइन्टीन महामारी प्राकृतिक आपदाओं जैसे संकटों का समाधान खोजना है। टाइम मैगजीन द्वारा 2022 पर्सन ऑफ the year के रूप में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की और यूक्रेन के लोग को चुना गया था। नवंबर 2022 का देखेंगे बेस्ट कंट्रीज 2022 रैंकिंग में ये US News and World Report द्वारा जारी किया गया था। प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड का, भारत का स्थान इसमें इकतीसवां है, अंतिम स्थान बेलारूस का था। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में 2023 में प्रथम स्थान पेकिंग विश्वविद्यालय का था, चीन का है ये। भारत के कुल 118 संस्थान शामिल हैं। भारतीय संस्थानों में आईआईटी बॉम्बे शीर्ष पर था, जिसका स्थान चालीसवां है। शीर्ष 200 में 19 भारतीय विश्वविद्यालय हैं। हाल ही में पाकिस्तान सरकार ने 2027 से देश में ब्याज मुक्त बैंकिंग प्रणाली को लागू करने की घोषणा की है। 15 से 16 नवंबर को इंडोनेशिया के बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका थीम था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर।
2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन जो होगा भारत में किया जाएगा, ये हो ही रहा है। एक दिसंबर 2022 से भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण किया। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने 15 नवंबर 2022 को डे ऑफ एट बिलियन के रूप में नामित किया, क्योंकि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट 2022 के अनुसार 15 नवंबर 2022 तक विश्व की जनसंख्या 8 अरब तक पहुँचने का अनुमान लगाया गया है। हाल ही में पूर्वी तिमोर को आसियान के ग्यारहवें सदस्य के रूप में शामिल करने पर सहमति व्यक्त की गई है। आसियान का गठन उन्नीस सौ सड़सठ में 10 सदस्यीय देश के रूप में हुआ था। बाली में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने UK India young professional scheme की शुरुआत की है। इसके तहत भारतीयों को दो साल तक यूके में काम करने का अवसर दिया जाएगा। हाल ही में भारत को 2022-23 के लिए global partnership on artificial intelligence का अध्यक्ष चुना गया। वर्तमान में जीपीएआई में 25 सदस्य देश हैं, जिसमें भारत भी शामिल है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते को मंजूरी दी है। 2 अप्रैल 2022 को भारत और ऑस्ट्रेलिया ने ईसीटीए पर हस्ताक्षर किया था। हवाई द्वीप में स्थित दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी मोना लोआ में 40 वर्षों बाद ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। 23 नवंबर 2022 को कंबोडिया में आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया, जिसे रक्षा जिसे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संबोधित किया। जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल के तहत धन प्राप्त करने वाले पाकिस्तान तथा बांग्लादेश पहले देश बन गए हैं। जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल का उद्देश्य आपदा से प्रभावित देशों की सहायता करना, जिसका अध्यक्ष जर्मनी है। कंबोडिया के नोम पेन में आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने कंबोडिया के साथ स्वास्थ्य, संस्कृति तथा वन जीवन के क्षेत्र में चार समझौते किए। भारतीय उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने बैठक में भाग लिया। भारतीय मूल की अरुणा मिलर अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की उपराज्यपाल बनने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बन गई हैं। न्यूजीलैंड के सुप्रीम कोर्ट ने 16 साल की उम्र में लोगों को वोट देने का अधिकार प्रदान किया है। चीन ने कतर के साथ दुनिया की सबसे लंबी प्राकृतिक गैस आपूर्ति समझौता पर हस्ताक्षर किया है। एक नवंबर 2022 को अफ्रीकी देश घाना ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की है। हाल ही में परमा क्राइसिस को Collins dictionary word of the year चुना गया है। स्विट्जरलैंड में दुनिया का सबसे लंबा यात्री ट्रेन चलाया गया है। इसकी लंबाई दो किलोमीटर है, जिसमें सौ डिब्बे हैं। सेनेगल में आयोजित अफ्रीका में शांति और सुरक्षा पर डकार अंतर्राष्ट्रीय बैठक में भारत के विदेश मंत्री विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने भाग लिया था। हाल ही में टेस्ला कंपनी के सीईओ एलन मस्क ने ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया है। हाल ही में भारत ने 2025 से हरित ऊर्जा के निर्यात हेतु सिंगापुर के साथ समझौता किया है। 19 नवंबर 2022 को लेखाकारों की 21वीं विश्व कांग्रेस मुंबई में भारत की मेजबानी हुई है। इसकी अध्यक्षता अजय भूषण पांडे द्वारा की गई है। अक्टूबर 2022 का देखेंगे तो मुंबई में पहली बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक की अध्यक्षता संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने किया। बांग्लादेश के खुलना में ट्वेंटी बीस से 22 अक्टूबर को ग्लोबल यूथ क्लाइमेट सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य जलवायु संकट से निपटने में युवाओं को एकजुट करना है। इंडोनेशिया के बोगोर में पहले भारतीय भारत आसियान स्टार्टअप महोत्सव का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य भारत और आसियान देशों के बीच विज्ञान, प्रौद्योगिकी तथा नवाचार के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देना है। हाल ही में चीन तथा पाकिस्तान ने स्वास्थ्य, डिजिटल और हरित क्षेत्र में तीन गलियारे का निर्माण किया है। हाल ही में दक्षिण कोरिया में भारतीय दूतावास द्वारा सारंग उत्सव का आयोजन किया गया। यह भारतीय संस्कृति को प्रदर्शित करने वाला है त्यौहार। रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान रूस ने यूक्रेन के चार क्षेत्र डोनेस्क, लुहांस्क, जापोरिजिया और खेरसोन क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। भारत ने आर्मेनिया के साथ 2000 करोड़ से अधिक मूल्य के हथियारों के निर्यात के लिए समझौता किया है। यूरोपीय संसद द्वारा 2024 तक यूरोपीय संघ में इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के लिए सिंगल चार्जिंग पोर्ट पेश करने के नियम को मंजूरी दी गई है। भारत सरकार ने पाकिस्तान में अमेरिकी राजदूत डोनाल्ड ब्लोम के पीओके की यात्रा पर आपत्ति जताई है। 30 सितंबर 2022 को बुर्किना फासो में सैन्य तख्तापलट कर सेना के कप्तान इब्राहिम टोरे ने शासन अपने नियंत्रण में ले लिया। कैप्टन इब्राहिम टोरे आधिकारिक तौर पर बुर्किना फासो के राष्ट्रपति बने। फाओ द्वारा हाल ही में the global forest sector outlook 2050 report जारी किया गया है। हाल ही में विश्व बैंक द्वारा poverty and shared prosperity 2022 report जारी किया गया है। हाल ही में डब्ल्यू ई एफ, यूनिसेफ एवं युवा द्वारा संयुक्त रूप से एजुकेशन 4.0 इंडिया रिपोर्ट जारी किया गया है। हाल ही में वर्ल्ड वाइड फंड द्वारा प्लेनेट रिपोर्ट 2022 जारी किया गया है। कजाकिस्तान ने अपनी राजधानी का नाम पुनः नूर सुल्तान से अस्ताना कर लिया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा 17 से 20 अक्टूबर के बीच नई दिल्ली में आयोजित की गई। अध्यक्षता भारत के ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने किया था। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने न्यूजीलैंड में Modi at the rate twenty dreams meet delivery पुस्तक को लॉन्च किया है। राष्ट्रीय उन्नत औद्योगिक विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान जापान और अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान भारत के बीच शैक्षणिक संस्थानों की तकनीकी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। महिलाओं को सशक्त बनाने एवं लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए आईसीसी ने यूनिसेफ के साथ साझेदारी की है। एफएटीएफ ने हाल ही में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया है। 2018 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया था। गाम्बिया में छियासठ बच्चों की मृत्यु होने के बाद डब्ल्यू एच ओ ने भारत में मेडेन फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाए गए चार खांसी और कफ सिरप पर चिकित्सा उत्पाद अलर्ट जारी किया है। इसकी जांच के लिए डॉक्टर वाई के गुप्ता की अध्यक्षता में चार दिवसीय चार सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। छठा पूर्वी एशिया शिक्षा मंत्रियों के शिखर सम्मेलन का आयोजन हनोई, वियतनाम में किया गया है। भारत अफ्रीका रक्षा वार्ता का आयोजन डेक्सपो ये 2022 के दौरान गांधीनगर में किया गया। प्रसिद्ध हॉलीवुड अभिनेत्री अन्ना मे ओंग अमेरिकी मुद्रा प्रदर्शित करने वाली पहली एशियाई अमेरिकी बनी है। एफएटीएफ ने म्यांमार को ब्लैक लिस्ट में जोड़ने का निर्णय लिया है। यूएई सरकार ने अपनी तरह की पहली पहल ब्रेड फॉर ऑल शुरुआत किया है। आईएमएफ और विश्व बैंक की 2022 की वार्षिक रिपोर्ट का आयोजन यूएसए में किया जाएगा। अब सितंबर 2022 का देखेंगे। हाल ही में कनाडा में एक सड़क का नाम भारत के प्रसिद्ध संगीतकार ए आर रहमान के नाम पे रखा गया है। भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की मंगोलिया यात्रा के दौरान वहां के राष्ट्रपति उन्हें तेजस नामक घोड़ा उपहार में दिया। दक्षिण अफ्रीका की वर्ष 2023 के लिए ब्रिक्स सम्मेलन के मेजबान के रूप में चुना गया है दक्षिण अफ्रीका को। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने कच्चे तेल की आपूर्ति के लिए ब्राजील की तेल कंपनी पेट्रोब्रास के साथ समझौता किया है। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना की भारत यात्रा के दौरान भारत और बांग्लादेश ने सात क्षेत्रों में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। हाल ही में भारत के तीन शहरों को UNESCO global network of learning city में शामिल किया गया है। त्रिशूर केरल का, ये केरल की सांस्कृतिक राजधानी है। नीलांबुर केरल का ही है, इको टूरिज्म के लिए फेमस है। वारंगल तेलंगाना का है, ये सांस्कृतिक विरासत है। भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तथा विदेश मंत्री S Jaishankar Bharat Japan two plus two मंत्री स्तरीय वार्ता के लिए जापान के टोक्यो के दौरे पर गए थे। ठीक है, जापान के अतिरिक्त भारत अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया तथा रूस के साथ टू प्लस टू वार्ता करता है।
फाओ के ने मत्स्य पालन और जलीय कृषि के लिए ब्लू ट्रांसमिशन रोडमैप 2022-23 जारी किया है। इसका उद्देश्य ब्लू इकोनॉमी के क्षेत्र में आर्थिक विकास, रोजगार, पर्यावरणीय सुधार आदि को प्रोत्साहित करना है। पाँच से आठ सितंबर 2022 तक रूस के व्लादिवोस्तोक में सातवें पूर्वी आर्थिक मंच का आयोजन किया गया, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल किया है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन में विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 का आयोजन किया गया, जिसमें केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत शामिल हुए। भारत और डेनमार्क ने भारत में शहरी अपशिष्ट जल परिदृश्य पर श्वेत पत्र जारी किया। तो आज के लिए इतना ही। आपका अंतर्राष्ट्रीय करेंट अफेयर कंप्लीट हो गया। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।